सुप्रभाद बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा है कि आप सब स्वस्थ होंगे वख खुश होंगे बच्चों, हिंदी साहित्य की वर्कशीट नमबर एक में हमने स्वर, व्यंजन वपाठ एक में अक्षरों को जोड़ जोड़ कर पढ़ना सीखा था बच्चों, आज हम हिंदी साहित्य की वर्कशीट नमबर दो में शब्दों को मिला मिला कर वाक्य पढ़ना सीखेंगे तथा सब्जियों के नाम चित्र के साथ पढ़ेंगे तो आईए बच्चों, आपकी हिंदी पाठे पुस्तक से पाठ एक पढ़ें चल, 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 यश घर चल, बस पर चड़कर घर चल, घर चलकर पढ़, पढ़कर कलम रख, कलाश उधर रख, नरम मटर चक, बतक मत पकड, मदन नठकट मत बन जट पर उपवन तक चल, हल चल अब मत कर, घर चलकर कसरत कर, तरकश रखकर अचकन पहन बचो आए एक बतक कविता गुन गुनाएं घर पर आई एक बतक, मतर गईवे सब गटक, लहर लहर कर इधर उधर, अदरक शलगम सब चक कर, बतक आकर अब घर पर, चहल पहल अब हर पल, मदन कमल सब पढ़कर, नठकट चमन चड़ छत पर, अब जल रखकर आचचत पर, तब तक बतक गई उड़कर, बचो इस पाट में दिये गए, प्रशन उत्तर पढ़ें, वह याद करें प्रशन नमबर एक, घर पर कौन आई? उत्तर घर पर बतक आई प्रशन नमबर दो, बतक ने क्या क्या चखे? उत्तर बतक ने अद्रक वशलगम चखे अब इसके बाद बच्चो हम सीखते हैं सबजियों के नाम बच्चो सबजियां हमारे शरीर के लिए फाइदे मंद होती हैं सबजियां खाने से हमारे शरीर को पोशक तत्व मिलते हैं तो आईए बच्चो मेरे साथ सबजियों के नाम पढ़िये अद्रक, कटहल, परवल, मटर, शलगम, पालक, टमाटर, गाजर, खीरा, आलू मूली, करेला, लौकी बच्चो भरपूर सबजियां खाईए और तंदुरुस्त रहिए, घर पर रहिए, वस्वस्त रहिए, धन्यवाद